तो कसम से दोस्तों ये न्यूज़ जैसे ही सुन, सुना दोस्तों, मैं इस न्यूज़ सुनते के साथ मैं सोचा मैं आप लोग के साथ भी ये न्यूज़ शेयर कर दूं, क्योंकि अगर आप एक वर्कर हो और दुबई में रहते हो दोस्तों तो आपके लिए इतनी बड़ी खुशखबरी है कि आप सोच नहीं सकते हो। और ऐसे करनामे के लिए दोस्तों आप भी यहाँ के किंग, यहाँ का गवर्नमेंट को, यहाँ का राजा को आप बिग सलूट मारोगे। प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूँ, दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट तक देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, क्योंकि वर्कर से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है, जो भी न्यूज़ आता है, मैं अपने चैनल पर आपके लिए डालते रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ, बताता हूँ अपडेट के बारे में। तो आपको पता है कि शुरू से दुबई दोस्तों अलग कुछ करता है, सारे जो गल्फ कंट्री वो अलग हिसाब से चलते हैं, बट दुबई कुछ अलग ही करता है। तो ऐसा ही दोस्तों एक अलग कारनामा किया और इसका ज़्यादा इफेक्ट और ज़्यादा जो फ़ायदा होगा दोस्तों वर्कर को ही होगा, क्योंकि ये सब चीज़ से बड़े बड़े लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। महंगाई आए जाए, सस्ता हो, ज़्यादा पैसा रेट लगे, क्योंकि उन, उनका इनकम भी बढ़ते रहता है। बट दोस्तों वर्कर की जो फिक्स इनकम है वही होती है। जितना कंपनी में मान लिया हज़ार दरम सैलरी मिल रही है, बारह सौ दरम सैलरी, तो उसी में सब चीज़ करना आपको, यहाँ का खाना भी है, घर भी भेजना है, और भी कुछ यहाँ पे आपको ऊपर का खर्चा है, तो सारे चीज़ आपको उसी में करना है। तो इसी से रिलेटेड दोस्तों एक अपडेट आया और बताया है कि दोस्तों हुआ क्या, आपको पता है कि जब भारत ने लगभग आठ दस दिन पहले ही यहाँ पे राइस पर पाबंदी लगा दी थी, पूरे वर्ल्ड में राइस वहाँ नहीं भेज सकते। भारत सरकार बोली कि मैं राइस नहीं भेज सकता हूँ किस, किसी भी कंट्री में। तो पूरे जगह में दोस्तों आपको पता है कि फोर्टी परसेंट पूरे दुनिया में राइस जो सप्लाई करता है वो इंडिया करता है। तो उससे जस्ट दोस्तों लगभग चार पाँच दिन बाद दुबई गवर्नमेंट ने एक बड़ा ऐलान किया और बताया कि जो भी प्रोडक्ट, जो भी यहाँ पे राइस होता क्या था कि मान लीजिए जो लोग इंडिया से दुबई कुछ राइस मंगाते थे और वहाँ यहाँ से दोस्तों अदर कंट्री, यूरोप कंट्री में बेचते थे, जो व्यापारी लोग थे अदर कंट्री में बेचते थे, जैसे कि अमेरिका भेजते थे, लंदन, फ्रांस और भी अदर कंट्री जो भी कंट्री में भेजते थे यहाँ से, या गल्फ कंट्री में भी, क्योंकि दुबई इंडिया से दुबई आना बहुत ईजिली है और सामान यहाँ पे आ जाता था। लेकिन जल्दीबाजी करते हुए दोस्तों यूएई गवर्नमेंट ने क्या किया कि वो भी चार महीने का पाबंदी लगा दी, मतलब दुबई से कोई भी राइस का प्रोडक्ट अदर बाहर कंट्री में नहीं गया। इस आर्टिकल में समझाया गया, बताया गया कि आखिर ऐसा क्यों कि दुबई भी ये बैन लगा दिया और यहाँ से जो भी है, क्योंकि इंडिया से आएगा और फिर यहाँ से लोग बाहर अदर कंट्री में भेजेंगे। तो बताया गया दोस्तों कि मैं अपने नागरिक को जो यहाँ पे काम करता हूँ उनका सुरक्षा के लिए, क्योंकि महंगाई ज़्यादा ना बढ़ जाए, हमारे लोगों को पहले चावल मिलना चाहिए, उसके बाद हम बिजनेस देखते हैं। पहले मैं अपने लोगों को देखता हूँ, उसके बाद मैं अदर कंट्री के बारे में सोच।